हेलो वीवर्ट्स, वेलकम टू माई यूटूब चैनल और आज हम आपसे बात करने वाले हैं लीवर को स्वस्त रखने वाले खादि पदार्थ के बारे में एक स्वस्त ब्यक्ति के लीवर का वज़न एक से डेड़ किलोग्राम होता है यह हमारे सरीर के सबसे महत्वपूर अंगों में से एक होता है यह सरीर के कई जरूरी कामों जैसे पाचन, मेटाबॉलिज, इम्मिन्यूटी और पोसक पदार्थों के स्टोरेज में महत्वपूर भून का निवाता है साथी लीवर एक ब्रंथी होता है जो सरीर के अन्य भागों के लिए जरूरी केमिकल सिक्रेट करता है यहां तक कि लीवर शरीर का एक मात ऐसा भाग है जो अंग भी है और ब्रंथी भी लीवर हमारे रक्त की संगरचना को नियंत्रित करता है उसमें से हानिकारक विशाक्त पदार्टों को बाहा निकलता है और आतों के द्वारा भोजन में से और सोशित किये गए पोशक पदार्टों को सरी के उप्योग करने लाइब बनाता है साथ ही ये कुछ विटामिन्स आईरन और सिंपल सुगर ग्लुकोज को स्टोर भी करता है यहां पर लीवर को साप करने वाले सबसे बेहदमन खाद पदार्ट बताया जा रहा है लहसून लीवर को साप करने में लहसून काफीर लापकारी होता है यह लीवर में एंजाइम्स को एक्टिवेट करने में मदद करता है जिससे विशाक्त पदार्टों को क्लियर करने में मदद मिलती है साथ ही इसमें एलिसिन और सेलेनियम नामक दो नैचुरल कमपाउंड पाय जाते हैं जो लीवर क्लीनिंग प्रोसेस को बढ़ाते हैं और लीवर को विशाक्त पदार्टों से डैमेज होने में मदद करते हैं इसके अलावा लहसुन कॉलेस्टरॉल और ट्राइगलिसराइड लेवल्स को कम करता है यह दोनों लीवर को ओवरलोड करते हैं और इसके कामकाज में रुकावर्ट पैदा करते हैं अच्छे रिजल्ट पाने के लिए फ्रेश लहसुन का ही सेवन करें न की प्रोसेज्ट, पाउडर्ड या कीमा बनाये हुए लहसुन के चकोत्रा चकोत्रा में भरपूर मात्रा में विटामिन C, पैक्टिन और एंटी आक्सिडेंट्स पाये जाते हैं जो लिवर क्लिनिंग प्रोसेश में मदद करते हैं साथ ही इसमें ग्लूटेथियोन नामक सक्तिसाली एंटी आक्सिडेंट्स पाये जाता है जो फ्री रेडिकल्स को बेसर करता है और लिवर को दी आक्सिफाई करता है Glute Theon Heavy Metals को Detoxification में भी मदद करता है और तो और चकोत्रा में Naringian Clonide भी होता है जो फैट को तोड़ने में मदद करता है रोज एक ग्लास ताजा चकोत्रा की जूस का सेवन करे या नास्ते में फल को खाएं यदि आप Medicine ले रहे हैं तो चकोत्रा का सेवन करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर सला ले चुकंदर चुकंदर भी Liver को साप करने और इसके कामकाज को बढ़ाने में काफी मददार पल होता है इसमें अत्तधिव मात्रा में Plant Flonides और Beta Carotin पाय राते हैं जो लीवर के संपूर कामकाज को ठिक करते हैं साथ ही चुकंदर प्राक्रितिक ब्लड प्यूरिफायर होता है अपने भुजन में ताजा चुकंदर या इसके जूस को सामिल करें निम्बू पानी निम्बू पानी भी Liver को साप करने में मदद करता है क्योंकि इसमें D-Limonine Antioxidant होता है जो लीवर में detoxification को बढ़ाने वाले enzymes को activate करने में मदद करता है साथ ही निम्बू में अत्यधिक मात्रा में vitamin C पाय जाता है जो लीवर को पाचन बढ़ाने वाले enzymes को ज़्यादा produce करने में मदद करता है निम्बू लीवर की खनीज और सोचर की छंता को भी बढ़ाता है ग्रीन टी रोज ग्रीन टी का सेवन करने से शरीर के विशाख्पदार्तों और अतिरित फैट को बाहान निकालने में मदद मिलती है साथ ही ये शरीर का hydration लेवल भी बढ़ाता है 2022 में International Journal of Ability में कोई एक study में पाया गया कि ग्रीन टी में मौझूद कैटिशिन्स लीवर में लिपिट संसलेसर को बढ़ावा दिता है इसके फल्ज़रूप लीवर में फैट का संचन ही होता हल्दी हल्दी भी लीवर को साप करने वाली काफी कारगर और लोग प्रीपदार थे साथ ही ये शरीर की फैट डाइजेस्ट करने की च्मिता को बढ़ाता है हल्दी में करक्यूमीन नामक कमपाउट पाय जाता है जो लीवर में ग्लूथियोनिंग एश ट्रांसफेरेज नामक महत्वपूर विशेरन एंजाइम के फार्मिशन को बढ़ावा देता है या लीवर में डेमेज सेल्स के पुना निर्माण को भी बढ़ावा देता है सेफ फल रोज एक सेफ का सेवन करने से लीवर स्वस्त्र रता है सेफ फल पैक्टिन का काफी अच्छा सुरूत होता है पैक्टिन एक खूलन सील फाइवर होता है जो पाचनतनते से विशाक्त पदार्तों और रक्त से कॉलेस्टरॉल बाहन निकालने में मदद करता है इसके फलस्वरूफ लिवर पर कामकाज का अधिक बोज नहीं पड़ता है प्लीज मेरे वीडियो को लाइक और सेयर करें और मेरे चैनल को सबस्क्राइब परना मत भूलिए और एक इन्फोमेटिव वीडियो को लेकर मैं फिर से वापस आउंगी तब तक के लिए स्टे हेल्बी, आलवेज बी हैपी और टेक गूड केर अफ यूरसेल्फ थैंक यू पर वाचिन माई वीडियो